सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे नहीं ने इंफ्रमेटिव और रिजबर वीडियो ghost देखने के लिए तो चलिए शूरू करते हैं इस फीडियो को तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें के अगरना है हमें अपनी doctrine की setting है इसको open कर लेना है setting open करने के बाद हमें यहां पर जाना है connection ऑचैन की इस पर क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहां पर एक रिसेट का उप्शन होगा Wi-Fi, Mobile Data और Bluetooth को इनको रिसेट कर दीजिएगा इनको रिसेट करने के पाद नीचे स्क्रोल डाउन करना है सेटिंग में फिर सेटिंग में स्क्रोल डाउन करने पर एक ओप्शन देखेगा एप्स का इस पर क्लिक कर देना है जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपको मैनेज आप्स का ओप्शन देखेगा इस पर क्लिक कर देना है मैणिज आपस में आने र्या logr सिर्ट करना है बाई हुआ है राइट भेण लेका जिसवी एप में प्रोबलम है। ल्यूर्बलम के इसे के लिए। रामों को आसी पाते हो में वे एपनी की एपाते है को प्रॉब्लमों प्रोबलम आाँ है । आपको एप को ओपन कर लेना है उस एप को ओपन करने के बाद सबसे पहले उसकी स्टोरेज पर आना है स्टोरेज पर आने के बाद स्टोरेज का क्लियर कैच कर देना है स्टोरेज का क्लियर कैच करने के बाद हमें के करने है उसकी एप परमिशन पर जाना है other permission पर आने के बाद किया भी सारी permission same to same one by one enable कर देनी है यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है नीचे scroll down करने पर एक option देखेगा restrict data usage का तो आप जैसे इस पर click करोगे यहाँ पर आपको देख जाएगा wifi और mobile data तो इन दोनों को enable कर देजेगा इन दोनों को enable करने के बाद आपको नीचे scroll down करना है और यहाँ पर एक option देखेगा clear default इस पर click करने और सास में अपने app को एक बार four stop कर देजेगा four stop करने के बाद एक पर अपने device को restart किजेगा और restart करने के बाद एक बार try किजेगा आपकी जो प्रॉब्लम है वो solve हो जाएगी तो thank you guys